प्रश्न क्या कह रहा है दोस्तों, निम्नलिखित में से कौन सा आरेख समाज, शिक्षक और छात्र के बीच सही संबंध को दर्शाता है? तो दोस्तों वेन डायग्राम के रिलेटेड कभी भी पेपर में प्रश्न आए तो आपको क्या देखना है दोस्तों, किसका संबंध किससे है, बस यही दिमाग में आपको रहना चाहिए दोस्तों, या किसके अंतर्गत क्या आता है, ये चीज बस ध्यान में देना है, किसका संबंध किससे है या किसका किसके अंतर्गत क्या आता है। तो दोस्तों इसमें आपको बस ज़्यादा कुछ नहीं ध्यान देना है, जो जो वर्ड लिखा है उसी पर ध्यान देना है। क्या है, पहला लिखा है वर्ड समाज है, दूसरा है क्या है शिक्षक है, और तीसरा क्या है छात्र है। तो दोस्तों अगर आप सोचें थोड़ा सा इसमें अपना हल्का सा दिमाग लगाएंगे तो आपको समझ में आ जाएगा। शिक्षक दोस्तों छात्र से तो अलग है, लेकिन दोस्तों क्या है, किंतु समाज के अंतर्गत ही आता है। तो दोस्तों इसमें हम क्या करेंगे, शिक्षक और छात्र तो एक हो नहीं सकता, शिक्षक छात्र से तो अलग ही है ना। और क्या होता है, ये दोनों किसके अंतर्गत आते हैं, समाज के अंतर्गत ही आते हैं। तो ये दोस्तों एक फिगर ऐसे बन जाएगा समाज का, ये हो जाएगा दोस्तों शिक्षक का, और ये हो जाएगा आपका किसका, छात्र का। तो इसका इमेज कैसे बनेगा दोस्तों, वेन डायग्राम इस टाइप से बन जाएगा। और इस टाइप से दोस्तों किस ऑप्शन में दिया गया है, तो ऑप्शन नंबर आप देख रहे हैं बी में दिया गया है, तो ऑप्शन नंबर बी क्या हो जाएगा, सही हो जाएगा। क्या होगा दोस्तों, ये आपका हो जाएगा समाज हो जाएगा, और ये आपका हो जाएगा शिक्षक, और ये हो जाएगा आपका छात्र। तो ऑप्शन नंबर बी सही हो जाएगा। इस टाइप के दोस्तों अगर जो क्वेश्चन आ रहे हैं तो आपको बस क्या ध्यान देना है, जो चीजें दी रही उसी पे बस गौर करना है, सोचना है कि किसका संबंध किससे है या किसके अंतर्गत क्या आता है। तो समाज के अंतर्गत दोस्तों शिक्षक और छात्र आते हैं। मैं उम्मीद करता हूं दोस्तों आप इस प्रश्न को भी एकदम अच्छे से समझ गए होंगे।